Welcome back student. जैसे कि आप जानते हैं लास्ट क्लास में हम एक्सरसाइज सिक्स ए की बात कर रहे थे और क्वेश्चन एक्सरसाइज सिक्स ए के लास्ट क्लास में हमने क्वेश्चन नंबर वन पे डिस्कस किया था। बाकी के रिमेनिंग क्वेश्चन आपको करने हैं। आज हम क्वेश्चन नंबर टू की बात करेंगे और क्वेश्चन नंबर टू में लिखा हुआ है बेटा सब्ट्रैक्ट। जो रूल हम अप्लाई करते हैं बेटा एडिशन पे, वही रूल अप्लाई एप्लीकेबल होंगे सब्ट्रैक्शन पे, राइट। फर्स्ट क्वेश्चन इसका देखते हैं बेटा। फर्स्ट क्वेश्चन में कहा है बेटा माइनस के eight x y from subtract करना है फ्रॉम सेवन एक्स वाई। जैसे कि मैंने इंटीजर में आपको बताया था कि यहाँ पर ऐसा कह रहा है माइनस के एट एक्स वाई सब्ट्रैक्ट करो फ्रॉम सेवन एक्स वाई, इसमें से ये घटाने, तो पहले ये वाला लिखा जाता है। तो बेटा seven x y minus minus के एट एक्स वाई, क्लियर। तो ये हो जाएगा आपका माइ seven x y minus minus कितना हो जाएगा बेटा प्लस एट एक्स वाई। तो आठ और सात कितने हो जाएंगे बेटा fifteen x y, that is your answer. Question number first समझ में आ गया। इसके बाद इसका एक पार्ट और ले लेते हैं, बाकी सेकंड पार्ट में इसमें हम लेते हैं फिफ्थ पार्ट ले लेते हैं बेटा। इसका फिफ्थ पार्ट में क्या कहा कि कह रहा है कि x square minus y square from minus करना है from two x square minus three y square plus six x y, clear है। तो ये माइनस करना है इसमें से, दैट मीन्स इसको पहले लिखेंगे two x square minus three y square plus six x y, ठीक है, पहले ब्रैकेट में लिखना है minus x square minus y square, clear है बेटा। तो जैसे कि हम लास्ट क्लास में डिस्कस कर रहे थे, अगर ब्रैकेट के बाहर माइनस होता है तो अंदर के साइन बेटा चेंज हो जाते हैं, अपोजिट हो जाते हैं। ये ब्रैकेट खोल लेंगे तो प्लस के एक्स स्क्वायर है, माइनस के हो जाएंगे, माइनस के हैं तो ये प्लस के हो जाएंगे, बिकॉज ये ऐसा होता है मल्टीप्लिकेशन होता है बिकॉज, ठीक है। तो minus plus minus plus minus और माइनस माइनस प्लस, क्लियर है। अब हम क्या करते हैं बेटा, सेम टर्म वाले लाइक वेरिएबल एक साथ रखते हैं, तो two x square minus x square, फिर माइनस के three y square plus y square और प्लस सिक्स एक्स वाई एक साथ रखा। उसके बाद टू एक्स एक्स स्क्वायर तो प्लस माइनस माइनस हो जाएंगे, तो एक्स स्क्वायर बचेंगे, प्लस के बचेंगे बिकॉज दो एक्स स्क्वायर बड़े हैं और वे प्लस के हैं। ऐसे ही यहाँ पे माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, थ्री वाई स्क्वायर में से एक वाई स्क्वायर जाएंगे, टू वाई स्क्वायर लेकिन माइनस के टू वाई स्क्वायर और प्लस सिक्स एक्स वाई ऐसे ही रहेगा, और इट इज़ योर आंसर. तो क्वेश्चन नंबर टू कर लिया है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री मैं करा देता हूँ। क्वेश्चन नंबर थ्री भी आपको, क्वेश्चन नंबर थ्री हम कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या कहा है बेटा, कह रहा है सब्ट्रैक्ट। आप क्वेश्चन देखें बुक में, subtract two a minus three b plus four c from the sum of a plus three b minus four c comma four a minus b plus nine c and माइनस के two b plus three c minus a. कह रहा है सब्ट्रैक्ट, पहले जो ब्रैकेट दिया है ये माइनस करना है from the sum of, इन सबके सम में से। तो बेटा हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले इनका सम कर सकते हैं, राइट। क्या कर सकते हैं हम, सम कर सकते हैं और उसमें से हमें माइनस करना। तो हम क्या करेंगे बेटा, ध्यान से देखेंगे, हम पहले इनको ऐड कर लेंगे, A plus three b minus four c, clear है यहाँ तक तो, और ब्रैकेट में, और इसको हम क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे, क्योंकि हमें कहा इन तीनों के सम में से, तो four a minus b plus nine c और प्लस माइनस के two b plus three c और माइनस के ए, क्लियर है। और इन तीनों के सम में से माइनस करना, क्या माइनस करना बेटा आपको, two a minus three b plus four c, clear. चलिए जब हम इसको सवाल को सोल्व करेंगे तो हम ऐसे इसको ऐसे रखते चले जाएंगे या देखेंगे कैसे करते हैं। पहले हम इसको ब्रैकेट खोल लेते हैं, A plus three b minus four c plus four a minus b plus nine c plus minus minus two b plus three c minus a, ऐसे ही यहाँ पे plus minus minus two a minus three b plus four c, यहाँ तक सही है। उसके बाद हम ए वाली टर्म एक साथ रख लेंगे, ए प्लस के फोर ए, फिर ढूंढते हैं बेटा माइनस का ए, फिर ढूंढते हैं माइनस के टू ए, और कोई ए वाला नहीं है। फिर हम क्या करेंगे बेटा, बी वाले थ्री बी, यहाँ से स्टार्ट किया थ्री बी, फिर हमें बी वाला बेटा मिला ये माइनस का बी, फिर हम ढूंढे माइनस के टू बी, फिर हम आगे ढूंढेंगे बेटा तो माइनस के थ्री बी, कंप्लीट है। फिर माइनस के फोर सी, सिमिलरली हम सी वाले के साथ करेंगे, माइनस के फोर सी प्लस के नाइन के सी प्लस थ्री सी और प्लस थ्री सी के बाद फोर सी, क्लियर यहाँ तक। आगे चलते हैं, इनका ऐड कर लेंगे बेटा, ए फोर ए कितने हो जाएंगे बेटा, फाइव ए और minus minus plus minus three a. फिर करेंगे बेटा बी वाले प्लस, देखो सेम नेचर के एक साथ कर लेते हैं बेटा, या फिर कैंसिल हो जाते प्लस के थ्री बी से माइनस के थ्री बी कैंसिल हो जाएंगे, बिकॉज प्लस माइनस माइनस हो जाएंगे तो ये ज़ीरो होगा, राइट। और यहाँ पे माइनस माइनस तो यहाँ पे आपके क्या बचेंगे, माइनस के थ्री बी, कितने बचे, माइनस के थ्री बी बचे, राइट बेटा। उसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ तक तो हमने इसको सोल्व आउट कर लिया, क्लियर है।
माइनस के प्लस ये तो कैंसिल हो गए और माइनस माइनस थ्री बी। आगे चलते हैं, यानी कि हमने यहाँ तक सॉल्व कर लिया। उसके बाद ये है माइनस के फोर सी से प्लस के फोर सी कैंसिल आउट हो जाएँगे। नौ और तीन कितने हो जाएँगे बेटा? ट्वेल्व सी हो जाएँगे। क्या हो जाएँगे बेटा? प्लस ट्वेल्व सी। इसको आगे करते हैं बेटा। यहाँ पे जब आगे करेंगे तो बेटा पाँच में से तीन जाएँगे, टू ए माइनस के थ्री बी और प्लस के ट्वेल्व सी। ठीक है बेटा, तो एक सेकेंड रुकेंगे, शायद कहीं कोई मिस्टेक तो नहीं है, एक बार चेक कर लेते हैं। ओके बेटा, फाइनली एक थोड़ी सी मिस्टेक मिली है, वो थोड़ा सा ध्यान हट गया था। माइनस के यहाँ पे बाहर हैं तो ये चेंज हो जाएँगे। ये तो माइनस के टू ए हमने इसका तो ध्यान रखा, लेकिन माइनस माइनस ये प्लस हो जाएँगे और ये आपका बेटा ये माइनस हो जाएगा, माइनस के फोर सी। क्लियर है बेटा? जब आप इसको नोट डाउन करेंगे, आपने यहाँ पे नोट किया इसको, तो बेटा ये आपके सबसे पहले थ्री बी आए, फिर माइनस के बी ये वाले आए, उसके बाद माइनस के टू बी ये सही हैं, तो ये प्लस के थ्री बी हैं आपके पास, राइट। ये काम कर लेते हैं, यहाँ से हम क्वेश्चन को दोबारा से कर लेते हैं, इसको हम नोट डाउन नहीं करते। देखिए बेटा, इसको हम यहाँ से दोबारा कर लेते हैं। यहाँ तक तो आपको आई थिंक क्लियर होगा। ये है प्लस के थ्री बी और माइनस के फोर सी, राइट। देखो बेटा, गलती हो जाती है कभी कभी, ठीक है। एक्चुअली में गर्मी बहुत है और फ़ैन बंद करके वीडियो बनानी पड़ती है ताकि आपको आवाज़ साउंड में कोई दिक्कत ना आए, क्योंकि फ़ैन की आवाज़ से वॉइस करता है, राइट। चलिए हम इसको दोबारा से करते हैं। यहाँ से हमारा क्या हुआ, ए ए वाले एक साथ रखते हैं, पहले ए है बेटा प्लस, फिर क्या है फोर ए, फिर है हमारे पास माइनस का ए, माइनस के यहाँ तक पहुँच गए, फिर है माइनस के टू ए, तो ये सारे ए वाले एक साथ हो गए, प्लस थ्री बी, फिर बी वाले फाइंड आउट करेंगे, माइनस के बी, फिर माइनस के टू बी, फिर प्लस के थ्री बी, फिर क्या करेंगे सी वाले माइनस के four C plus nine C और फिर प्लस के थ्री सी और फिर माइनस के फोर सी। यहाँ तक सही है बेटा। उसके बाद हम इनको थोड़ा सा ऐड ये हो जाएँगे बेटा फाइव ए और माइनस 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 के थ्री ए, यहाँ तक क्लियर है। ऐसे ही यहाँ पे कर लेंगे बेटा, यहाँ पे हो जाएँगे आपके तीन और तीन, कितने हो जाएँगे तीन और तीन, या आप एक काम करते हैं इसको प्लस के थ्री बी रख लेते हैं, प्लस के थ्री बी, क्लियर है।
ये चलो माइनस प्लस कर लेते हैं, प्लस के थ्री बी प्लस के थ्री बी कितने हो जाएंगे, तीन और तीन सिक्स बी, ऐसे ही माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे तो माइनस के थ्री बी, और फिर यहाँ पे है आपका माइनस के फोर सी और माइनस के फोर सी, तो क्या हो जाएगा माइनस के एट सी, और ऐसे ही यहाँ पे नौ और तीन प्लस के ट्वेल्व सी। क्लियर है यहाँ तक? तो उसके बाद पाँच में से तीन जाएंगे टू ए, उसके बाद सिक्स बी में से थ्री बी जाएंगे प्लस के थ्री बी, उसके बाद उसके बाद आपका जो है सी वाले, सी वाले का है हमारे ये माइनस प्लस माइनस होगा बेटा, और साइन आएगा प्लस का बिकॉज बारह सी बड़े हैं तो यहाँ जाएगा फोर सी, और बेटा यही आपका आंसर है। क्लियर बेटा? तो आपका क्वेश्चन नंबर थ्री भी हमारा हो चुका है बेटा। क्वेश्चन नंबर थ्री के बाद question number four, question number four जो आप करेंगे बेटा एच डब्ल्यू है आपका डू योर सेल्फ, ठीक है। हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, क्लियर है? तो क्वेश्चन नंबर फाइव करेंगे। देखिए बेटा क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या कहा है, क्वेश्चन नंबर फाइव में कहा है subtract the sum of from minus के थ्री। तो बेटा हम सब्ट्रैक्ट करना है माइनस के थ्री में से सब्ट्रैक्ट करना है। क्या सब्ट्रैक्ट करना है, दो का ऐड। तो हम इनको बड़े ब्रैकेट में रख लेते हैं और इनको ऐड कर लेते हैं, right. Eight A minus six A square plus nine, फिर प्लस है बेटा माइनस के ten A minus eight plus eight A square, right. और यहाँ पे हमने ब्रैकेट बंद कर दिया। तो माइनस के थ्री माइनस, अब हम अंदर वाले ब्रैकेट सोल्व करेंगे पहले, eight A minus six A square plus nine, फिर सिमिलरली प्लस माइनस क्या हो जाएगा बेटा, माइनस हो जाएगा, माइनस के टेन ए और minus eight plus eight A square. यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, हम ब्रैकेट अभी खोलते ही नहीं, हम सीधा ऐसे ही करेंगे अंदर सोल्व ए वाले एक साथ। तो आप देखोगे बेटा एट ए माइनस <clears throat> हम क्या करेंगे बेटा एट ए और माइनस के सिक्स स्क्वायर प्लस के नाइन। हम एक काम करते हैं बेटा, पहले स्क्वायर वाले पहले एक साथ रख लेते हैं, आपकी मर्जी आप कैसे भी कर सकते हैं। तो माइनस के सिक्स ए स्क्वायर, बिकॉज इसकी जो टर्म होती है, जो इसकी पावर होती है वो सबसे बड़ी स्क्वायर वाली है, तो इसलिए हम पहले बड़े वाले रखेंगे, सिक्स ए स्क्वायर और plus eight a square. Clear है यहाँ तक? तो उसके बाद हम ए वाले रखेंगे, प्लस के एट ए और माइनस टेन ए और plus nine minus eight. Clear? उसके बाद माइनस के थ्री माइनस इसको हमने एज इट इज़ रहने दिया और अब इनको हम सोल्व करते हैं। माइनस प्लस माइनस कितने बचेंगे, टू ए स्क्वायर प्लस के बचेंगे because eight a square plus के हैं और वे बड़े हैं। माइनस बेटा टेन एट प्लस के एट हैं और माइनस के टेन है, तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा बेटा, माइनस हो जाएगा। और जब आप इसको माइनस करेंगे तो क्या होगा, टू ए प्लस आठ में से एक जाएगा, नौ बजे एक बचेगा, वो भी प्लस का। अब हम ब्रैकेट खोल लेंगे बेटा, माइनस के three minus two a square plus two a minus one. अब हम क्या कर सकते हैं बेटा, एक साथ करेंगे, माइनस के two a square as it is रहने दिया, प्लस टू एक साथ और minus one minus three, right. तो क्या हो गया आपका, माइनस के two a square plus two a minus minus plus minus का साइन फोर, यही आपका बेटा आंसर है। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, और क्वेश्चन नंबर सिक्स में है बेटा सिंप्लीफाई। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आप ध्यान से देखेंगे अपनी बुक में, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या है, सिंप्लीफाई। तो सिंप्लीफाई में बेटा सबसे पहले मैं पार्ट करता हूँ उसका बेटा फर्स्ट पार्ट, राइट। और जैसे हम बेटा फर्स्ट पार्ट करेंगे तो सिंप्लीफाई का बेसिकली सिंप्लीफाई में ब्रैकेट खोलने होते हैं five x minus nine y, उसके बाद minus seven x plus y, यहाँ तक ठीक है। तो हम ब्रैकेट खोलेंगे, बेसिकली कुछ नहीं करेंगे, five x minus nine y minus seven x plus plus minus minus y. उसके बाद हम एक साथ रख लेंगे five x minus seven x minus nine y minus y, minus plus plus minus minus, तो आपके बचेंगे बेटा एक सेकेंड, ये हमारा माइनस के सेवन एक्स है, ये सॉरी हमने थोड़ा नोट करने में गलती कर दी है, माइनस के सेवन एक्स है, है ना बुक में, यस। तो ये माइनस माइनस बेटा प्लस हो जाएंगे, तो सात ये प्लस हो जाएगा, सात और पाँच बारह एक्स और minus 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 ten y, और यही बेटा आपका आंसर होगा। क्लियर है बेटा? अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर, अब हम करेंगे बेटा क्वेश्चन नंबर सिक्स का ही लास्ट पार्ट, वो है आपके बुक में फोर्थ, राइट। फोर्थ पार्ट को करेंगे मेरे साथ आप, तो ध्यान से देखें बेटा, इसमें ये लिखा हुआ है क्या, इनको सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफाई करने के लिए one upon three y square minus four upon seven y plus five.
और यहाँ पे माइनस और फिर ब्रैकेट है बेटा two upon seven y minus two upon three y square plus two. एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, ये स्क्वायर है, हाँ जी स्क्वायर है। उसके बाद माइनस, बेटा इन क्वेश्चन में कुछ नहीं होता, बेसिकली ध्यान रखना पड़ता है छोटी छोटी, अदरवाइज थोड़ा सा भी ध्यान इसमें इधर उधर हो जाता है तो गलती होने के चांस बढ़ जाते हैं, राइट। चलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे बेटा, सबसे पहले हम एक ही काम करेंगे, इनमें ब्रैकेट खोलेंगे। जैसे ही हम ब्रैकेट खोलेंगे तो one upon three y square minus four upon seven y plus five, यहाँ तक तो सही है। उसके बाद हम जब ब्रैकेट खोलेंगे तो ब्रैकेट के बाहर माइनस है तो अंदर के साइन रिवर्स हो जाएंगे, तो टू अपॉन सेवन वाई ये हो जाएगा प्लस के two upon three y square और plus minus minus two. Similarly यहाँ पे खोल लेंगे minus one upon seven y minus plus three three और माइनस टू वाई स्क्वायर, यहाँ तक सही है। उसके बाद हम एक साथ वाले रखेंगे जैसे like variable one upon three y square plus two upon three y square minus two y square. फिर हम बेटा वाई वाले फोर अपॉन सेवन वाई, ये अब हम वाई वाले एक साथ रखेंगे minus two upon seven y और minus one upon seven y ये वाला। फिर हम एक साथ रखेंगे कांस्टेंट फाइव माइनस टू और प्लस थ्री, यहाँ तक सही। अब क्या करेंगे बेटा, ये देखो आप, ये सब एक जैसे हो गए, ये सब एक जैसे हो गए और ये सब एक जैसे हो गए, राइट। और इनके साथ में मल्टीप्लिकेशन करेंगे जिस, ठीक है बेटा, यहाँ पे कुछ नहीं है तो यहाँ पे एक मान लेंगे। अब इनका आप एलसीएम लेंगे, जैसे ही आप एलसीएम लेंगे बेटा तो यहाँ पे तो कुछ नहीं है, हम तीन ही ले सकते हैं, तो ये तो सेम रहेगा बेटा। क्या रह जाएगा आपका वन इंटू क्या हो जाएगा one into one y square. ये जिसके साथ कुछ नहीं होता एक होता है, ये मैं सो करके दिखा रहा हूँ आपको ताकि समझ में आ जाए। तीन ही कम तीन यानी कि एक इंटू टू वाई स्क्वायर। उसकी तरह यहाँ से माइनस का साइन और यहाँ पे तीन वन थ्री जा थ्री तो three into two y square. Clear है बेटा, ये पूरा टर्म हो गया। अब यहाँ का एलसीएम ले लेंगे, आप देख सकते हैं हम एक काम करेंगे यहाँ पे प्लस कर लेंगे इनको, बिकॉज वी नो दैट ये प्लस है और इसको अंदर रहने देंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे बेटा, सेवन एलसीएम ले लेंगे। जैसे ही हमने यहाँ पर सेवन लिया तो सेवन वन जा सेवन, तो वन आया, कितना है वन माइनस के फोर वाई। फिर ऐसे ही यहाँ पे करेंगे बेटा माइनस सेवन वन से सेवन वन आया तो वन टू वाई। सिमिलरली यहाँ पे सेवन वन जा सेवन तो यहाँ पे क्या आया वन आया तो माइनस की One into one y. Clear है? ये मैंने आपको समझाने के लिए इतने डेप्थ में किया, नहीं तो आप, मैं समझ सकता हूँ आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं बिकॉज आप सेवन्थ स्टैंडर्ड में हैं। उसके बाद पाँच और तीन आठ माइनस दो, दैट मीन्स आठ माइनस दो। क्लियर है यहाँ तक तो? उसके बाद नेक्स्ट जैसे ही हम इसको सोल्व करते हैं तो मल्टीप्लाई करेंगे बेटा, तो जैसे ही मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ हो जाएगा आपका y square plus two y square minus तीन दूनी छः वाई स्क्वायर अपॉन क्या हो जाएगा थ्री। ऐसे ही हम इसको देखते हैं बेटा, जैसे हम इसको करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा सेवन माइनस के फोर वाई और माइनस के टू वाई माइनस के वाई। क्लियर है? और इसको सोल्व करेंगे आप तो यहाँ आ जाएगा प्लस के सिक्स। जैसे ही आप इसको और शॉर्ट करेंगे तो हमें पता है कि कितने हो जाएंगे, three y square minus six y square upon three plus ये माइनस के हैं सभी तो छः चार पाँच छः और एक सात, तो माइनस के सेवन वाई अपॉन सेवन और प्लस सिक्स। जब आप इसको सोल्व आउट करेंगे बेटा तो क्या हो जाएगा, माइनस प्लस माइनस माइनस के three y square upon three plus, इसको खोल लेते हैं प्लस माइनस माइनस हो जाएगा seven upon seven y plus six. Three से थ्री कैंसिल हो जाएगा, सेवन से सेवन, तो माइनस के y square minus y plus six, that is your answer. Clear है बेटा? तो आज हमारी एक्सरसाइज सिक्स ए कंप्लीट हो गई। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में एक नई एक्सरसाइज सिक्स बी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद, जय भारत।